Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को हील और पॉजिटिव ज़रूर कर रहे होंगे। व्यूअर्स, आज मैं करने जा रही हूँ आपके लिए एक और न्यू रीडिंग। देखने वाले इस रीडिंग में आपके पर्सन के राइट now उनके थॉट क्या चल रहे हैं, आपको लेके क्या कुछ उनके मन में है। सो रीडिंग जनरल कलेक्टिव टाइमलेस है, सभी लोगों के लिए रीडिंग की जा रही है। हो सकता है हर एक से हर एक बात रेजोनेट ना हो, जो बातें आपसे रेजोनेट हो वो रखना, बाकी को इग्नोर कर दीजिएगा। रीडिंग से अगर आपको हेल्प मिलती है, क्लैरिटी मिलती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए देखते हैं जिस व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हो उस व्यक्ति के मन में आपको लेके क्या कुछ चल रहा है इस वक्त। Please universe angels help us, please guide us. First card आ रहा है मून का। We have queen of swords, we have tower and five of cups, sun की एनर्जी आई है और यहाँ पर आया स्ट्रेंथ, ठीक है। So we have temperance, magician, ten of swords, we have knight of wands, wheel of fortune and the hierophant. Bottom की एनर्जी आ रही है टू ऑफ पेंटिकल की। सभी राशियों के लिए रीडिंग है, ठीक है, सभी लोगों के लिए रीडिंग की जा रही है, इस बात का ध्यान रखें। नंबर नाइन और ten, number nine, nineteen, ten, eighteen, fourteen, sixteen, five, eight, two, ये नंबर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नंबर यहाँ पर हो सकते हैं। ओके, सो व्यूअर्स, मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि मे बी शायद आपको आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि इस टावर के आने के बाद से जो ये टावर है ना, ये टावर कहीं ना कहीं भाई देखो पेनफुली लेके आता है। टावर कभी भी अच्छा नहीं होता। टावर एक तरह का डिस्ट्रक्शन ही है, डिजास्टर ही है, जो कि कहीं ना कहीं देखा जा सकता है। तो टावर जो है कभी भी हम इसको बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस के लिए तो नहीं कहेंगे, क्योंकि टावर जो होता है कि हमेशा बहुत ही ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस करा देता है, लेकिन उसका जो रिजल्ट हो सकता है वो अच्छा हो सकता है, लेकिन जिस फेज से गुजरना पड़ सकता है वो कहीं ना कहीं बहुत क्रिटिकल फेज हो सकता है। तो यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में भी मुझे एक ऐसा ही टावर यहाँ पे व्यूअर्स नज़र आ रहा है जो कि आया है, जिसके रिजल्ट मैं कहूँगी कि अच्छे ज़रूर हैं। अच्छे क्यों हैं मैं आपको वो भी बताऊँगी, लेकिन ये जो जिस टाइम ड्यूरेशन से आप लोग गुजर रहे हो ये अच्छा नहीं है, ये बहुत ही पेनफुल है।
ये बिल्कुल अलग अकेला कर देता है, ऐसा एहसास दिला रहा है आपको कि यार सब कुछ सब कुछ अब ख़त्म हो गया, सब कुछ दी एंड हो चुका है, कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है। वो तो मेरा रहा ही नहीं, वो तो मेरी रही नहीं, उसको तो वो तो वो तो उसको मेरी परवाह नहीं है, या फिर वो मुझसे प्यार ही नहीं करता है या नहीं करती है, उसके मन में तो मेरे लिए कभी कोई फीलिंग्स थी ही नहीं, वो कभी मेरा था ही नहीं। आपको ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस इस टावर में हो रहे होंगे कि समवेयर ये था, यहाँ तक कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आपके दिमाग में आ रहे होंगे कि किस, जैसे कहते हैं ना, किस कर्मों की सज़ा मिल रही है, या फिर अगर ये व्यक्ति मेरे नसीब में नहीं था तो ये व्यक्ति मेरे नसीब में आया ही क्यों, मुझसे मिला ही क्यों, अगर इतना ही पेन मुझे मिलना था तो ये सब बहुत सारे सवाल हैं जो यहाँ पे मुझे खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर देख पा रही हूँ ये कि ये टावर जो है दर्द दोनों को दे रहा है, लेकिन दोनों को एक दूसरे के प्यार का एहसास भी दिला रहा है। मे बी मैं आपको ये बोलूँ कि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हो सकते हैं कि जहाँ पर अगर ये टावर ना आता तो शायद आपको भी इस व्यक्ति के प्यार का एहसास नहीं होता, आप एक अलग अलग ही ट्रैक पे चले गए थे, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है। मतलब एक ट्रैक आपका ऐसा हो गया था जिसमें चीज़ें बहुत क्रिटिकल होती चली जा रही थी और बहुत ज़्यादा बदलती चली जा रही थी। मतलब बहुत ही ज़्यादा मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि अगर ये टावर ना आता ना तो शायद आपको भी एहसास नहीं होता कि आप इस व्यक्ति से प्यार करते हो, और इस व्यक्ति को भी एहसास नहीं होता कि ये व्यक्ति भी आपके बिना नहीं रह पाएगा या नहीं रह पाएगी, इसको भी आपकी ज़रूरत होगी। तो मैंने बोला ना कि कहीं ना कहीं टावर जो है आपके रिलेशनशिप में गुड सेंस में आया, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून भी यहाँ पर आया। आप समझ रहे हैं ना, व्हील ऑफ फॉर्चून यहाँ पर ये दिखा रहा है कि उन्होंने ही आपके जैसे भाग्य ने ये कह सकते हो या फिर भगवान ने कह सकते हो, ये जो टावर है ला के खड़ा करा आपके रिश्ते में, सो that आप दोनों ही, आपका पार्टनर भी और आप दोनों ही एक दूसरे की जो ज़रूरत है उसको महसूस कर सके, उसकी कमी को महसूस कर सके। साथ ही साथ मुझे यहाँ पर ऐसा भी नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं एहसास हो जाए कि क्या आप लोग राइट ट्रैक पे हो, क्या आप जो आप लोग कर रहे हो, जिस तरह से कनेक्शन को लेके चल रहे हो, क्या वो राइट ट्रैक है। ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं नज़र आ रही है कि मतलब एक समझाने की एनर्जी है यहाँ पर। व्हील ऑफ फॉर्चून ने झटका दिया, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपकी जो सिचुएशन है ना वो ये दिखाती है कि ये कहीं ना कहीं देखो हो सकता है आप दोनों में बनी नहीं रही हो जरा सी भी, जरा बहुत समय से चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, होती चली आ रही हो। आप ना उनको कुछ समझा पा रहे होंगे, ना वो आपको कुछ समझ पा रहे होंगे। आप दोनों में इमोशनली डिटैचमेंट काफ़ी अच्छा नज़र आता है, क्योंकि मैं यहाँ पे पता क्या देख रही हूँ, मुझे एनर्जी जो दिख रही है कि ना तो अब हो सकता है आप लोगों को मेरी बात सुनने में भी हो सकता है अच्छा ना लगे, लेकिन आपके कनेक्शन की सिचुएशन जो बता रही है मैं आपको वही बताना चाहूँगी। You feel like I am the right one, आपके person feel like I am the right one, ठीक है। दोनों में ईगो की एनर्जी दिख रही है यहाँ पे। अब मैं ये नहीं कहूँगी आप ईगो में थे, आप जस्टिस की एनर्जी में थे, ठीक है। आपका पर्सन लेकिन डेफिनेटली ईगो की एनर्जी में था, वो समझना ही नहीं चाहती थी या समझना ही नहीं चाहता था, कुछ मुझे ऐसा दिख रहा है। तो यहाँ पर क्या है, आप जो बोल रहे हो इनसे, आपका पर्सन वो उसको करना नहीं चाह रहा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक ईगो आ रही है। अब सामने वाला व्यक्ति मेल या फीमेल जो भी हो, बट ईगो स्टिक तो है, ठीक है। आप उनसे जो भी कुछ कह रहे हो उनको लग रहा है कि यार ये मेरे पे बहुत हुक्म झाड़ रही है या हुक्म झाड़ रहा है, मुझ पे प्रेशर बनाने की कोशिश कर रही है, समथिंग लाइक मैं तो नहीं झुकूंगा इसके सामने, मैं क्यों सरेंडर करूँ, उसको झुकना होगा, ये इसका है। मतलब अपने नेचर बिहेवियर से जो इंसान एक समाज में बना के चलता है उसका जस्ट अपोजिट जो है एक्सपेक्टेशन डाल देना, या फिर ये कहें कि सामाजिक एक्सपेक्टेशन आपके इस कनेक्शन पे थोपी गई है। आप भी ये कह रहे हो कि यार मैं तो बहुत कुछ कर रही हूँ इसके लिए, स्टिल ये व्यक्ति कुछ करना ही नहीं चाह रहा, तो ये क्यों है? लेकिन आपके सामने कुछ ऐसा ज़रूर आया व्यूअर्स जिसने इनको भी इनकी गलती का एहसास करा, आपके पार्टनर को, और आपके रिश्ते में एक नई जान फूकी है, ठीक है। ईगो डिस्ट्रॉय हो गई है डेफिनेटली दोनों ही तरफ से, क्योंकि मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं जो ये व्यक्ति है जो आपको नहीं समझ रहा था या नहीं समझ रही थी, अचानक से इसको एहसास हुआ कि उन्होंने इस कनेक्शन में जो है गलत किया है और उनको ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए थी। साथ ही साथ उनको आपके ना होने का या फिर आपको खो देने का जो एक एहसास है वो भी यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि आपकी जो एनर्जी दिखाती है, इनको तो सिर्फ एहसास हो रहा है, नो डाउट। तो बेसिकली यहाँ पर आपके जो पर्सन है उनको मैं यहाँ पे एहसास करता हुआ देख रही हूँ <clears throat> आपकी तरफ आपके प्यार का, आपकी तरफ आपके रिश्ते में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का, जो यहाँ पे कहीं ना कहीं नज़र आ रहा है। ये व्यक्ति कहीं ना कहीं अड़ा हुआ था या अड़ी हुई थी, जैसा भी आपको, तो जो जिस चीज़ पे ये अड़े हुए थे ना व्यूअर्स, मतलब अपने आप को राइट मानना या फिर मैं ही जो सोच रही हूँ कर रही हूँ वही सही है, तो इनकी जो सोच है व्यूअर्स वो यहाँ पे टूटी हुई नज़र आ रही है। ओके, सो let's see आपके लिए यहाँ पे फीलिंग्स क्या आ रही हैं आपके पार्टनर की, चलिए देख लेते हैं। So please divine universe angels मुझे बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए इनके पार्टनर की ट्रू फीलिंग क्या है। Reflection, reveal, responsibility, forgiveness, expectation, dishonesty, space, memories, detachment and beauty. तो जैसे कि मैंने बोला था ये टावर जो है इन गुड सेंस मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। और ये जो टावर है इसने सबसे पहले आपके जो पर्सन है, क्योंकि टावर जो है इसने बहुत कुछ साफ साफ कर दिया ना, आईने की तरह बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दी, बहुत सारी चीज़ों में एहसास करा दिया कि कौन व्यक्ति कहाँ सही है कहाँ गलत है। तो ये चीज़ें, और उस टावर का जो आउटकम रहा है वो भी बहुत अनएक्सपेक्टेड रहा है जो यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। यानी कि हम क्या करते हैं, टावर से डरते हैं, ऑब्वियसली आप भी डरते होंगे यार। टावर ऑब्वियसली पेनफुल होता है क्योंकि वो बहुत कुछ मतलब एकदम से ख़त्म करता है, बहुत कुछ, लेकिन उसके लिए इंसान तैयार नहीं होता।
तो यहाँ पर यही हुआ है कि इस टावर के आने की वजह से बहुत सारी चीज़ें साफ़ हो गई हैं, आईने की तरह साफ़ हो गई हैं। इनको इस रिश्ते में इनका जो रोल है आपके पार्टनर को, वो भी एकदम से आईने की तरह साफ़ हो गया। Even though they also realise कि what you have done in this connection for this person, for this family, मतलब आपने अपनी तरफ से क्या कुछ नहीं किया है, इनको ये चीज़ें भी दिखने लगी हैं। यस, इवन दो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपने इस व्यक्ति को बहुत सारी चीज़ें पास्ट में याद भी दिलाई, मतलब आपके एक्सपीरियंसेस, आपके सेक्रीफाइसेस, आपके एफर्ट्स, आप हर चीज़ को इनको बताते आ रहे हो, बताते आए हो। और इवन दो नहीं है कि इनको पता नहीं है कि इनके सामने नहीं हुआ, इन्हीं के लिए तो करा गया है, इनको ये सब चीज़ें पता थी। Still they forget what they remember, your bad behaviour, your frustrated nature, your चिड़चिड़ाहट, जो भी आपके कहो, जो भी आपका था ना एक नेचर बिहेवियर, जो over the period of time इस इस व्यक्ति की नेग्लिजेंस की वजह से डेवलप हुआ या इस व्यक्ति के केयरलेस एटीट्यूड के बिहेवियर की वजह से डेवलप हुआ। तो आपके पर्सन ने आपके टोन को पकड़ा, आपके वे ऑफ टॉकिंग को पकड़ा, आपके एटीट्यूड को पकड़ा। ये भूल गए कि आप इनके लिए क्या थे, आपसे ये बात करना पसंद नहीं करती थी या नहीं करते थे। इनको जस्ट आपकी बातें इरिटेटिंग लगती थी, ये बात करने में इंटरेस्टेड नहीं थे, ये चीज़ों को सॉर्ट आउट करने में इंटरेस्टेड नहीं थे। इनको चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ही करना था। मतलब ऐसा नज़र आ रहा था जैसे ये व्यक्ति तो तुला हुआ था, ये तुली हुई थी कि कनेक्शन मुझे एंड करना है। ये क्योंकि मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि इनकी जो गलतियाँ थी ना, ये अपनी गलतियों को गलतियाँ ही नहीं देख रहे थे, इनको कभी रियलाइज़ ही नहीं हो रहा था ये व्यक्ति भी गलती कर रहे हैं, ठीक है। और ये सिर्फ जस्टिफाई कर रहे थे कि यार ये मेरे साथ ऐसा बिहेवियर कर रहा है या कर रही है, that's why I am doing this, मतलब मैं जस्टिफाई कर रहा हूँ अपनी गलतियों को। तो आपकी गलतियाँ निकाल के व्यक्ति खुद को जस्टिफाई कर रहा था या कर रही थी, जैसा भी आपको। तो ऐसा हुआ है कि जब तक वो गलतियाँ इनके सामने नहीं आई थी ना, जब तक अगर ये टावर नहीं आता तो शायद ये व्यक्ति कभी भी इसको एहसास ही नहीं होता कि इसने भी गलतियाँ करी हैं। अगर ये गलतियाँ ना होती तो शायद आप ऐसे ही नेचर बिहेवियर में नहीं आते या फिर आप इस तरह से इनके साथ में कभी डील ना करते। तो यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है जैसे बहुत अच्छी तरह से, जैसे कहते हैं ना वो मांजते हैं ना बर्तन को, अंदर से मांजना होता है, ऊपर से चमकाना होता है, तो ये टावर ने उनको वो किया है, इनको एहसास कराया है कि ये है क्या, इनकी रियलिटी इनके सामने ला के रखी है और आपके सामने भी ला के रखी है कि आप क्यों इतना फ्रस्ट्रेटेड हो रहे थे, क्यों आपके पर्सन आपकी बात नहीं सुन रहे थे। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो ऐसा आउटकम Viewers यहाँ पर नजर आ रहा है जो अनएक्सपेक्टेड था। Maybe somewhere there is a connection also कहा जा सकता है, मे बी कोई थर्ड पार्टी कनेक्शन यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट है, जो कहीं ना कहीं कहते हैं दूसरी तरफ इंसान का दिल लगा होगा तो वो ऑब्वियसली वो अपने कनेक्शन में दिल क्यों लगाएगा, वो चीज़ों को सुधारने की कोशिश क्यों करेगा, वो किसी के साथ में चीज़ अपने रिश्ते अच्छे बनाने की कोशिश क्यों करेगा, क्योंकि दूसरी जगह दिल लग गया ना, पहली जगह तो दिल हट गया। तो ये चीज़ें भी कहीं ना कहीं दिख-, दिखती हैं जो इस कनेक्शन की वजह से हुआ है। और आज आपके पर्सन Viewers इस कनेक्शन में फॉरगिवनेस की एनर्जी में आए हैं, गिल्टी की एनर्जी में आए हैं, because कि वो चीज़ें रिवील हो गई और इस तरह से रिवील हुई हैं, इस तरह से सामने आई हैं जहाँ पर समझ में आया कि वो आपके साथ में अगर गलत कर रहे थे, आपको गलत अगर निगाह से देख रहे थे, तो गलती उसमें इनकी थी क्योंकि इन्होंने उस कनेक्शन पर ध्यान देना ही बंद कर दिया था।
इन्होंने आपके ऊपर ध्यान देना ही बंद कर दिया था। Now they realise they have a fault और कहीं ना कहीं बस ऐसा नज़र आ रहा है कि अब ये व्यक्ति इस गिल्टी में आ चुके हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे ये भी देख रही हूँ कि आप इस व्यक्ति को बोल रहे हो कि you are dishonest for me in this connection, जो कि कहीं ना कहीं है, तुमने मुझसे झूठ बोले हैं, तुमने मुझसे बहुत कुछ छुपाया है जो कि मतलब सामने आ गया है। आपको सब चीज़ें समझ में आने लगी हैं कि यार ये व्यक्ति ऐसा आपके साथ में क्यों कर रही थी या क्यों कर रहा था, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे देख रही हूँ व्यूअर्स कि कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है इस कनेक्शन में जिन्होंने आपको बहुत इग्नोर किया है, जिन्होंने आपको हमेशा से अपने पीछे पीछे भागने पे, दौड़ाने पे आपको मजबूर किया है, आपको हर बात में झुकाने पे, झुकने पे मजबूर किया है, ठीक है। ऐसा यहाँ पे जो दिख रहा है, आज जब आपने उनसे एक तरह से डिटैचमेंट अपना क्रिएट करा है, डिटैचमेंट मतलब एक स्पेस क्रिएट करा है, आपने एकदम से मान लिया कि यार जो व्यक्ति मेरा है ही नहीं तो फिर उसके पीछे भाग के करना क्या, या अपने आप को बदल के मैं क्या करूँ। आप बदलने तक को तैयार थे, आपकी गलती नहीं थी, लेकिन तब भी आप अपने आप को बदलने को तैयार थे, अपनी गलतियों को मान रहे थे, हर चीज़ को आपने अपनी हर एक खुशी को इस व्यक्ति के लिए छोड़ा है, आप हर चीज़ को बदल रहे थे। लेकिन अभी आपको समझ में आना है कि आ रहा है कि यार इस व्यक्ति के लिए करके कोई फ़ायदा तो है नहीं, ठीक है, क्योंकि इस व्यक्ति को कुछ नहीं नज़र नहीं आने वाला है, तो किसी और के चक्कर में पागल हो गई है, ये पागल हो गया है। तो आपने एक स्पेस क्रिएट करा, जब आपने स्पेस क्रिएट करा और ये चीज़ें ओपन अप हो गई हैं, तो ऐसा नज़र आ रहा है दे दे फाउंड, मतलब अपने आप को ये गिल्टी कहीं ना कहीं फाउंड कर रहे हैं, देख पा रहे हैं। और गिल्टी के साथ साथ व्यूअर्स इनको ये भी समझ में आ रहा है कि इस कनेक्शन में इनको आपके पुराने जो पास्ट थे ना, मतलब मुझे शुरू के जो एक एक्सपीरियंसेस थे, बहुत अच्छी अच्छी मेमोरीज थी, उनको वो भी याद आ रही है। या तो आपको भी आ रही है कि यार आपने इस व्यक्ति के लिए किस हद तक गए हो, पागल हुए हो, किस हद तक इनको प्यार किया है, ये चीज़ आपको भी पता है और इन्होंने आपके साथ में कैसा ट्रीट किया है, इस व्यक्ति को भी याद आ रही हैं सारी की सारी बातें। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं चल रही हैं और they want what they want, ये फॉरगिवनेस की एनर्जी में आ रहे हैं, ये आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, ये चाहती हैं, ऐसा नज़र आ रहा है। And they also participate in this connection, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि ये आपके साथ में फिर से रिश्ते अच्छे बनाना चाहते हैं, आपको प्यार करना चाहते हैं, आपके साथ में एक नई शुरुआत यहाँ पे करना चाहते हैं। तो इसीलिए मैंने बोला था टावर जो आपके कनेक्शन में बहुत अच्छा आ गया है, जिसने चीज़ें उजागर तो कर दी हैं। देखो आपको हर्ट बहुत हुआ होगा, बहुत हर्ट, क्योंकि आपकी एनर्जी मैं देख रही थी, बहुत हर्टफुल एनर्जी आई है, लेकिन ये अंत है। कहते हैं ना एक बहुत बड़ा शौक तो ज़रूर है आपके लिए, पर ये आपकी परेशानियों का अंत है। इसके बाद में चीज़ें फिर बेहतर तरीके से स्टार्ट होती हुई यहाँ पर नज़र आ रही है आपके कनेक्शन के अंदर। ये मतलब टावर ने पिछला सब कुछ जैसे कि साफ़ कर दिया, ठीक है। उस उस रिश्ते के क्रैक्स जो इस रिश्ते में पड़ रहे थे, उस रिश्ते में डिसऑनेस्टी जो पड़ रही थी, तो रिश्ता पूरी तरह से डिमोलिश तो हुआ है, लेकिन अब उसी चीज़ पे एक नया रिश्ता क्रिएट हो रहा है जो आप दोनों के बीच में है। एक दूसरे के, एक दूसरे को नया चांस दे के, एक दूसरे को फिर से मतलब एक दूसरे पर ट्रस्ट करके, तो एक नया रिश्ता, इमारत ढही तो ज़रूर है इस रिश्ते की, लेकिन दोबारा से रिक्रिएट करी जा रही है। और वो रिक्रिएट कैसे होगी? आप दोनों के एफर्ट से। सामने वाला बंदा भी एफर्ट लगाने के लिए तैयार है, यहाँ पे नज़र आ रहा है। Let's see आपके लिए और क्या फीलिंग आ रही है यहाँ पे।
सो, आपके पर्सन आपको सॉरी बोलने चाहते हैं, ठीक है, आपके साथ में नई शुरुआत करना चाहते हैं। एंड दे फाउंड गिल्टी, उन्होंने अपनी गलती को मान लिया है, गलती उनके सामने आ गई है, पहले वो रियलाइज़ नहीं कर रहे थे। इवन दे डोंट रियलाइज़ कि वो आपको कितना दर्द दे रहे हैं, उनको ये भी चीज़ें समझ में आ गई हैं, ठीक है। लेकिन अब वो एक नई शुरुआत यहाँ पे करने के लिए रेडी नज़र आ रहे हैं। लेट्स सी आपके लिए और क्या मैसेज है। I wish I had treated you better, काश उन्होंने आपके साथ में अच्छा बर्ताव किया होता, जो कि उन्होंने नहीं किया। आपके पर्सन ने अपनी रियलिटी आपसे छुपाई है, ये मुझे मतलब दिख रहा है यहाँ पे चीज़ें एक्सपोज हुई हैं। इट वाज माई फॉल्ट, पर वो आपको ही गलती ठहरा रहे थे, गलती सामने आ चुकी है। I wonder if you are happy without me, उनको तो यकीन ही नहीं हो रहा कि आप उनसे डिटैचमेंट क्रिएट भी कर रहे हो, यानी कि उनके बिना हैप्पी भी हो सकते हो या उनके बिना रह भी सकते हो। I feel like you leaving me behind, आप उनसे दूर जाते जा रहे हो। उनको दिख रहा है कि वो अब आपके नज़दीक आना चाहते हैं। नाउ दे आर रनर, ठीक है, आपके पीछे भागने वाला व्यक्ति है ये व्यक्ति, ऐसा नज़र आ रहा है, ठीक है। अब ये व्यक्ति आपके साथ में होना चाहते हैं। I was no detection from your pain, तो कहीं ना कहीं एक व्यक्ति, ये व्यक्ति व्यूअर्स आपको पेन देने वाले भी हैं, लेकिन अभी उस पेन से आपको निकालने वाले भी, ऐसा आप समझ सकते हैं। हम्म, आपके पर्सन आपको लेट गो नहीं करना चाहते हैं। अगर आप उनको लेट गो करवाने पे मजबूर कर रहे हो तो उनके लिए बहुत मुश्किल है। My life is not as together at it seems, तो आपके पर्सन की लाइफ वैसी नहीं है जैसी नज़र आ रही है। They want you, they want you back, ऐसी एनर्जी गाइस यहाँ पे दिख रही है। तो ये आपके पर्सन की राइट नाउ की फीलिंग एनर्जी आई है। आई होप सो आपके लिए रीडिंग हेल्पफुल रही होगी, ठीक है। और यूनिवर्स से प्रेयर करें, क्योंकि ये डिवाइन टाइमिंग चल रही है आप लोगों के लिए। मुझे ऐसा दिख रहा है कि डिवाइन टाइमिंग के साथ में फ्लो करो, मैं एडवाइस दे रही हूँ आपको। जब डिवाइन टाइमिंग चलती है ना तो हमें बहुत सारी चीज़ें हमारी लाइफ में हमारी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं होती, लेकिन जो हो रहा होता है, क्योंकि मैं यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ में सन की एनर्जी भी देख रही हूँ, and that is a very good sign जो आपकी लाइफ में भाग्य का, भाग्य उदय होना दिखाता है। भाग्य उदय का नाम सुना है ना, भाग्य का उदय होना मतलब एक, एक राइजन अप होना, ठीक है, खुशियों का प्रसार प्रसार होना, ऐसा कुछ आप समझ सकते हो। हिंदी बहुत जो है शुद्ध है, लेकिन इस चीज़ को बहुत अच्छे से बताती है कि अब जीवन में खुशियाँ आ गई। टावर तो आया था, लेकिन उसने खुशियाँ भी आपके जीवन में जो है खोल दी हैं। तो उनको वेलकम करो, उनके साथ में आगे बढ़ो और जो यूनिवर्स आपको कह रहा है वो करो। यूनिवर्स कह रहा है just going with the flow की एनर्जी में रहो, जो हो रहा है वो बहुत अच्छा हो रहा है, इसको अपने मन में बिठा के मत रखो इस एनर्जी को, इस टावर को, ठीक है। इस व्यक्ति को, इस व्यक्ति की गलतियाँ एक्सपोज होना बहुत ज़रूरी थी, उससे आपको हर्ट बहुत हुआ है, बहुत तकलीफ हुई है, लेकिन अगर इस व्यक्ति की, व्यक्ति की गलतियाँ एक्सपोज नहीं होती ना व्यूअर्स, तो शायद ये आपसे पूरी तरह दूर हो जाते और आप सिर्फ यही सोचते रह जाते यार मेरी गलती क्या थी। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पर, आप अपनी गलतियों को देखते रह जाते या फिर आप कहते हैं यार मैंने इसके लिए क्या कुछ नहीं किया और इस व्यक्ति ने मेरे साथ में क्या किया। आप हमेशा उधेड़बुन में रह जाते हैं, आपको कभी सच्चाई पता ही नहीं चलती। तो सच्चाई आपके सामने लाई तो गई है, लेकिन पेन बहुत हुआ, लेकिन उस सच्चाई के आने से ही आपके रिश्ते की एक नई शुरुआत यहाँ पे नजर आ रही है। तो ये व्यूअर्स आप लोगों के लिए रीडिंग है। अगर ये रीडिंग आपसे, आपके लिए हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। पर्सन के लिए आप वीडियो में दिए हुए नंबर पे अप्रोच कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। टिल देन अपना ध्यान रखें, खुद को हील रखें, पॉजिटिव रखें। So bye bye, take care.